तो दोस्तों preset wide valence का use करना बहुत इजी है कई बार आप Kelvin यूज़ करते हो तो कई बार blue या फिर warm कई बार आप wide valence को सही से set नहीं कर पाते हो और आज कल जो वैडिंग्स में है तो बहुत ज़ाद artificial light को use करने से क्या होता है कि जो हमारे wide valence वो proper connector नहीं हो पाता है तो simply क्या करना आपको i button को प्रेस करना प्रेस करना प्रिसेट को option जादा तर सारे camera पे मिल जाएगा तो simply आपको क्या करना है क्या i button को प्रेस करना है सबसे corner पे आपको wide valence option देखने को मिल जाएगा और जैसे कि Nikon के Z series में option है F1 और F2 का तो F1 में आपको wide valence default set हुआ रहता है तो simply आपको प्रेस करना है और shutter dial जो common shutter dial होता है sub dial इसको बोलते है उसको rotate करने पे तो wide valence का mode आप देख सकते हो कि change होता है तो यहाँ पे देखिए मैं आपको छोटा सा practical दिखा तो अगर आप Kelvin करते है तो कई बार आप से क्या होता है color set नहीं होता है तो simply आपको प्रेस करेंगे प्री वाला जो बटन है प्री पे जाके आपको तीन से चार सेगंड तक वह क्लिक करके रखना है दोस्तों सिंपल सापको एक्जम्पल दे तो माल लीजे कि यहाँ पर wide valence बिल्कुल ही बिगड़ा पड़ा है तो simply आपको प्री वाले option को तीन से वाइड कलर से खाफी मैच करता है तो सिर्फ मुझे क्या करना गाँ देखें ओं नीचे लिखा है ओके मैजर लिखा हुआ है simply आपको वहाँ पे क्लिक करना है टच करना मतलब एक फोटो क्लिक करके सेफ करना है जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं तो suddenly जो मेरा wide valence से वो दोस्तों कैमरे की और वी जादा सेटिंग्स जानने के लिए हमार चैनल को पर दीजिए का सब्सक्राइब चलिए एक नए वीडियो में आपसे मिलते हैं